जय हिंद। आज है दो मई और दो मई के दिन Adani wilmar के क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला था। रिजल्ट आ भी गया है और एकदम अनुमान के मुताबिक आया है, यानी कि अच्छा आया है। आपको बिल्कुल डरने और घबराने की कोई इसमें बात नहीं है। अगर आपके मन में कोई शंका या डर होगा भी तो इस वीडियो को देखने के बाद एकदम दूर हो जाएगा। तो आइए वीडियो फटाफट शुरू करते हैं, समझेंगे। आज Adani wilmar साढ़े तीन परसेंट से अधिक की गिरावट के साथ सात सौ इक्यावन रुपये के प्राइस पर बंद हुआ है। लेकिन ये गिरावट क्यों हुआ ये समझिए। प्रॉफिट बुकिंग आज हुआ है इसमें ज़बरदस्त। जो लोग भी निचले लेवल पर बाई किए थे वो आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट को देखकर पैनिक सेलिंग कर सकते हैं, इसको कर रहे हैं। उन लोग को लग रहा है कि शेयर प्राइस काफ़ी नीचे जाएगा। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। फिलहाल जल्दी से हम लोग जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है उसको देख लेते हैं, समझेंगे। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है आज, यानी कि दो मई के दिन, और इसी मीटिंग में कंपनी ने क्वार्टर फोर का रिजल्ट जारी किया है। लेकिन यहाँ आप ध्यान देंगे कंपनी ने डिविडेंड देने की बात नहीं कही है। इस क्वार्टर रिजल्ट में कंपनी डिविडेंड नहीं देने जा रही है। सीधे चलते हैं क्वार्टर फोर के नतीजों के ऊपर देखेंगे। यह जो कॉलम आप देख रहे हैं यह क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया है उसके लिए बनाया गया है, और यह कॉलम पिछले क्वार्टर यानी कि क्वार्टर थ्री के लिए है, और यह जो कॉलम है पिछले साल के क्वार्टर फोर के नतीजों को दर्शाने के लिए बनाया गया है। अब समझेंगे क्वार्टर फोर में Adani wilmar का जो टोटल रेवेन्यू हुआ है वो हुआ है पंद्रह हज़ार बाईस करोड़ रुपए का। सारे फिगर्स करोड़ में है तो समझने में भी आसानी होगी। जब पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो इसका रेवेन्यू हुआ था चौदह हज़ार चार सौ पाँच करोड़ का, यानी कि क्वार्टरली बेसिस पर देखें तो रेवेन्यू बढ़ा है और अच्छा खासा बढ़ा है। अब अगर साल भर पहले की बात करें तो साल भर पहले जो क्वार्टर फोर का इसका रिजल्ट आया था उसमें इसका रेवेन्यू हुआ था दस हज़ार छः सौ अंठानवे करोड़ रुपये का। हालांकि साल भर पहले ये कंपनी शेयर बाजार में लिस्टेड नहीं थी, शेयर बाजार में अभी लिस्ट हुई है, लेकिन इसका काम धंधा तो पहले भी चल रहा था ना, बिजनेस तो पहले भी चल रहा था, तो रिजल्ट रिजल्ट पहले भी आते थे लेकिन अनलिस्टेड मार्केट में आते थे। अब यहाँ समझेंगे कंपनी का जो टोटल खर्चा हुआ है इस बार देखेंगे वो हुआ है चौदह हज़ार सात सौ चौबीस करोड़ रुपए का। इतना रुपया कंपनी अपने बिजनेस पर अलग अलग कार्यों पर खर्च की है। जो पिछले क्वार्टर में अगर देखेंगे तो यह था चौदह हज़ार निन्यानवे करोड़ रुपए का, यानी कि क्वार्टरली बेसिस पर देखें तो खर्चा भी बढ़ा है, क्योंकि रेवेन्यू बढ़ा है तो खर्चा स्वाभाविक है बढ़ना। आप अगर ज़्यादा कमाइएगा तो खर्चा भी ज़्यादा कीजिएगा। अगर साल भर पहले देखें तो यह खर्चा था दस हज़ार चार सौ छियानवे करोड़ रुपए का, तो सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी के खर्चे बढ़े, तो खर्चा बढ़ना कोई गलत बात नहीं है, बढ़ना चाहिए, उससे बिजनेस एक्सपेंड होता है और उसमें तरक्की मिलती है। अब बात करें पीबीटी, इसको ध्यान से समझेंगे। पीबीटी और पीएटी के बीच ही सारा मामला फंसा हुआ है, जिससे लोग पैनिक सेलिंग कर रहे हैं। पीबीटी कहते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, यह टैक्स देने के पहले की बात होती है। तो इसमें क्वार्टर फोर में अगर देखें पीबीटी तो यह हुआ है दो सौ अंठानवे करोड़ रुपए का, जो कि पिछले क्वार्टर में था तीन सौ छः करोड़ रुपए का। यानी कि और क्वार्टरली बेसिस पर देखें तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में थोड़ा सा कमी आया है, सिर्फ थोड़ा सा कमी। देखिए ये कोई ज़्यादा का अंतर नहीं है, सात आठ करोड़ का अंतर है। और Adani wilmar जैसी बड़ी कंपनी के लिए सात आठ करोड़ रुपए अगर प्रॉफिट में ऊपर नीचे हो जाता है तो उससे कोई ज़्यादा चिंता या घबराने की जरूरत नहीं है। और अगर साल भर पहले देखेंगे तो यह प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो था दो सौ दो करोड़ रुपये का था, तो सालाना स्तर पर अब भी ज़्यादा है, इसलिए कोई खास चिंता की बात नहीं है। चिंता की बात लोग यहाँ कर रहे हैं पीएटी को देखकर। पीएटी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, इसलिए इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं। लेकिन ये शुद्ध मुनाफा आप देखेंगे तो क्वार्टर फोर में दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए का हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में दो सौ ग्यारह करोड़ रुपए का हुआ था। तो क्वार्टरली बेसिस पर तो यह बढ़ा ही है, लेकिन सालाना स्तर पर जब आप देखेंगे तो पिछले साल के जो क्वार्टर फोर रिजल्ट आया था उसमें तीन सौ पंद्रह करोड़ का इसको शुद्ध मुनाफा हुआ था, यहाँ से हल्का गिरावट देखने को मिल रहा है। अब लोग इसी बात को लेकर चिंतित हो गए हैं कि इसका प्रॉफिट कम हो गया है, जबकि उनको समझना चाहिए कि यह टैक्स बेनिफिट की वजह से प्रॉफिट कम हुआ है। देखिए, अडानी जो गौतम अडानी है और जो भारत सरकार है, अच्छी तरह आपको पता है कि ये दोनों आदमी के मिली भगत से गौतम अडानी अभी विश्व के चौथे सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं। टैक्स बेनिफिट का फायदा सरकार को मिलेगा और सरकार को फायदा मिलेगा तो गौतम अडानी को ही मिलेगा, या यूँ कहें कि गौतम अडानी को अगर फायदा हो रहा है तो सरकार को भी फायदा हो रहा है। हालांकि हम लोग को भी जैसे शेयर होल्डर्स गौतम अडानी की कंपनी में अगर हमारा इन्वेस्टमेंट है तो शेयर प्राइस बढ़ा है तो हमारा भी फायदा हो रहा है, हम भी नुकसान में नहीं है। लेकिन यहाँ ये बात समझने की जरूरत है, टैक्स बेनिफिट की वजह से इसका जो मुनाफा हुआ उसमें हल्का गिरावट देखने को मिला है, लेकिन ये कोई चिंता की बात नहीं है। ये बात लोगों को समझ में नहीं आ रही और पैनिक सेलिंग कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। इसका ईपीएस देखें, जिसको अर्निंग पर शेयर कहते हैं, यह एक शेयर पर एक साल में कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो देखेंगे क्वार्टर फोर में इसका ईपीएस हुआ है टू पॉइंट जीरो वन रुपये का, जो कि पिछले क्वार्टर में था वन पॉइंट एट फाइव रुपीज़ का। तो क्वार्टरली बेसिस पर तो अर्निंग पर शेयर अब भी बढ़ा है, और अगर साल भर पहले देखेंगे तो वहाँ से थोड़ा सा कम हुआ है। हालांकि आप एक बात मिलाइए, जब से कंपनी शेयर बाजार में लिस्ट हुई, साल भर पहले तो शेयर बाजार में लिस्ट नहीं हुआ था, अभी लिस्ट हुआ है, उसके बाद से देखिए अर्निंग पर शेयर बढ़ा है, उसके बाद से देखिए इसका प्रॉफिट बढ़ा है, रेवेन्यू भी बढ़ा है, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है। अब यहाँ समझिए, ये जो Adani Wilmar कंपनी है, आपको पता है कि कंपनी काफ़ी शानदार है क्योंकि इसका बिजनेस मॉडल काफ़ी शानदार है। क्या काम करती है कंपनी? एफएमसीजी की लीडिंग कंपनी है। एफएमसीजी की कंपनी का डिमांड कभी कम होगा नहीं, चाहे कोरोना आ जाए चाहे कुछ भी आ जाए, लोग खाने पीने की वस्तुएं खरीदेंगे ही खरीदेंगे। फंडामेंटल ठीक है तो हमें हमारा इन्वेस्टमेंट ठीक रहेगा, सेफ रहेगा, मतलब उसको डूबने की कोई चिंता नहीं है, ये भी ठीक है। अब समझिए, इसने हाई लगाया था आठ सौ अठहत्तर रुपये का, लिस्टिंग हुआ तीन सौ पर, तीन सौ के करीब, और वहाँ से शेयर प्राइस बढ़ कर चल गया लगभग नौ सौ रुपये के आसपास, बहुत कम समय में। तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करने तो शेयर आएगा ना, थोड़ा तो गिरावट होगा। आरएसआई भी देखेंगे तो पचहत्तर के पार चला गया था, तो स्वाभाविक है थोड़ा शेयर प्राइस डाउन जाएगा। और कितना डाउन जा सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा सात सौ रुपये के आसपास आएगा, और कम आएगा तो साढ़े छः सौ रुपये तक, इससे तो ज़्यादा नीचे नहीं आएगा। इसलिए आप भरोसा रखिए, आप भरोसा रखिए अपने इन्वेस्टमेंट पर, आप भरोसा रखिए इस कंपनी पर, कंपनी में आपका पैसा सेफ है। शेयर प्राइस आने वाले समय में ऊपर ही जाएगा, धीरे धीरे ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं जाएगा। तत्कालिक टर्म में प्रॉफिट बुकिंग हुए, शेयर प्राइस हल्का डाउन जा रहा है, लेकिन इसका ये जो क्वार्टरली रिजल्ट आया है उससे मत कंपेयर कीजिए, रिजल्ट बहुत शानदार आया है, रिजल्ट में कोई कमी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, और हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं, जहाँ शेयर बाजार संबंधित प्रतिदिन का अपडेट आपको मुहैया कराए जाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।